Hey guys, always filmi की न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा बॉलीवुड मूवीज से जुड़े 5 ऐसे रैंडम फैक्ट्स के बारे में जो शायद आप नहीं जानते होंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप सभी ने मुन्ना भाई MBBS movie तो देखी होगी और आपको इस मूवी से अरशद वारसी का कैरेक्टर सर्किट भी याद ही होगा। पर क्या आप जानते हैं कि मूवी में सबसे पहले इस कैरेक्टर का नाम फारूक खुजली रखा गया था और इस नाम के साथ बहुत से सीन भी शूट कर लिए गए थे, पर यह नाम अरशद वारसी को बिल्कुल भी पसंद नहीं था और अरशद ने ही डायरेक्टर को सजेस्ट किया कि वो इस कैरेक्टर का नाम सर्किट रख दें और जब फिल्म में उनका बेटा दिखाया जाएगा तो उसका नाम शॉर्ट सर्किट रख देना। यह आइडिया मेकर्स को भी काफी ज्यादा पसंद आया और फाइनली इस कैरेक्टर का नाम सर्किट रखा गया। गोलमाल बॉलीवुड की one of the most popular film series है और अगर आप इस फिल्म के नाम को ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि इस फिल्म के नाम को इस फिल्म के मेन कैरेक्टर्स के नाम के इनिशियल्स को मिलाकर बनाया गया है। जियो से गोपाल, एल से लक्ष्मण, MAA से माधव और एल से लकी। आपने मलयालम फिल्म इंडस्ट्री की पहली सुपर हीरो फिल्म minnal murali तो देखी होगी, पर क्या आप जानते हैं कि minnal murali मूवी में इस फिल्म के डायरेक्टर basil joseph ने भी एक कैमियो रोल प्ले किया था। इस मूवी में जब हमें चेजिंग सीक्वेंस दिखाया जाता है तब आप basil joseph को एक नेता के रोल में नोटिस कर सकते हैं। पता नहीं आपने तानाजी मूवी में इस चीज़ को नोटिस किया है या नहीं। जब तानाजी मूवी का ट्रेलर आया था तब आप ट्रेलर के सीन में मराठा फ्लैग में एक ओम का सिंबल देख सकते हैं, पर जब आप इसी सीन को मूवी में देखेंगे तो आपको ये ओम का सिंबल नहीं दिखाई देगा। ऐसा इसलिए क्योंकि मराठा फ्लैग में कोई भी सिंबल नहीं होता है। और जब तानाजी का ट्रेलर आया था तब काफी लोगों ने इसी को लेकर ऑब्जेक्शन उठाए थे, जिसके बाद फाइनल मूवी में फ्लैग से ओम के सिंबल को हटा दिया गया। आपको अनिल कपूर की फिल्म नायक का फेमस मड फाइटिंग सीन तो याद ही होगा, पर शायद ही आप ये जानते होंगे कि पहले इस सीन को कीचड़ में नहीं बल्कि पानी में शूट किया जाना था, जिसके लिए अनिल कपूर ने लगभग 7 महीनों तक जिम में ट्रेनिंग भी की थी। पर जब इस सीन की शूटिंग के दौरान डायरेक्टर ने अनिल कपूर को अपने बॉडी हेयर्स को सेव करने के लिए कहा तो अनिल कपूर ने इसके लिए साफ मना कर दिया, जिसके बाद अनिल कपूर के बॉडी हेयर्स को छुपाने के लिए इस सीन को पानी की जगह कीचड़ में शूट किया गया। इसके अलावा ये फाइटिंग सीन इंडियन सिनेमा का पहला फाइटिंग सीन है जिसमें कि कंप्यूटर ग्राफिक्स का यूज किया गया है, जहां इस सिंगल सीन को शूट करने के लिए 36 कैमरास का यूज किया गया था। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट में बताइएगा कि आपको सबसे अच्छा फैक्ट कौन सा लगा, और फ्यूचर में भी ऐसी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा।